Class 10th, today we will discuss respiration in plants. So, respiration in plants, पौधों में जो है वो रेस्पिरेशन होता है। रेस्पिरेशन क्या है? गैसेस का आदान प्रदान होता है। तो आज हाँ आज मैं आपको ये बताऊंगी कि पौधों में जो है वो किस तरह से पौधे जो हैं वो गैसेस का जो है वो एक्सचेंज करते हैं। तो गैसेस का एक्सचेंज होने के लिए जो है वो डिफ्यूज़न प्रोसेस होता है। जैसा कि स्लाइड में लिखा है, फर्स्ट लाइन में आप देख सकते हैं। रुकिए ज़रा, मैं इसमें ब्रश को यूज़ करके आपको डॉट लगाती जाऊंगी जिस लाइन को मैं एक्सप्लेन करती जाऊंगी, right. Gaseous exchange occurs through the diffusion process. Gases का एक्सचेंज जो है वो डिफ्यूज़न प्रोसेस के द्वारा होता है, ठीक है। डिफ्यूज़न, जो डिफ्यूज़न में जो गैसेस जो मेनली जो एक्सचेंज करती हैं वो कौन कौन सी हैं? C O two and O two है। Then उसके बाद है gaseous exchange occurs through the stomata. Gaseous exchange जो है वो स्टोमेटा के थ्रू होता है। अब देखते हैं कि नाइट टाइम में और डे टाइम में जो है वो किस तरह से गैसेस डिफ्यूज़ करती हैं। तो ड्यूरिंग नाइट जो है वो पौधे जो हैं वो सी ओ टू को जो है वो रिलीज़ करते हैं इन्वायरमेंट में, और ड्यूरिंग डे टाइम जो है वो ऑक्सीजन डिफ्यूज़ आउट करते हैं। पौधे जो हैं वो हमें क्या देते हैं, दिन के समय क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। और पौधे जो हैं वो रात के समय क्या, आ, क्या कौन सी गैस जो है वो रिलीज़ करते हैं, सी ओ टू को रिलीज़ करते हैं, राइट। उसके बाद है exchange of a gases between the plants and environment occur through stomata. कह रहा है कि जो पौधे जो गैसेस को एक्सचेंज करते हैं तो वो किन किस चीज़ के द्वारा करते हैं, तो आपने आंसर देना है किसके द्वारा, स्टोमेटा के द्वारा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक करना है हमने respiration in plants, respiration in aquatic plants. Aquatic का मतलब जो पानी में रहने वाले पौधे हैं, जरा उनका लाइफस्टाइल अलग होगा, ठीक है। पौधे जो पानी में पाए जाते हैं वो क्या करेंगे, aquatic animals breathe in breathe oxygen, जो कि जो ऑक्सीजन डिजॉल्व हुआ होगा वाटर में उसको जो है वो यूज़ करेंगे। जो पौधे हैं जो ऑक्सीजन डिजॉल्व हुआ है वाटर में उसको यूज़ करेंगे। Rate of breathing of aquatic animals is higher than the terrestrial ones. It's a very important point. कह रहा है कि जो ब्रीदिंग, ब्रीदिंग है, ब्रीदिंग मतलब सांस लेने की क्रिया जो है वो इक्वेटिक एनिमल्स की जो है वो हायर होती है as compare to the terrestrial ones. Terrestrial का मीन्स कि जो धरती के ऊपर पाए जाने वाले जीव हैं, उनके कंपैरिजन में जो पानी में पाए जाने वाले जीव हैं उन वो जो है वो उनका ब्रीदिंग रेट जो है वो ज़्यादा फास्ट होता है। Then उसके बाद फिशेस की बात करें तो फिशेस के पास क्या होते हैं, गिल्स होते हैं for the absorption of oxygen. Then उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो क्या है, respiration in terrestrial animals. Those animals, these animals use terrestrial animals. Topic समझ में आ रहा है, रेस्पिरेशन जो है वो किस में देखना है हमने, टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में देखना है। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स धरती के ऊपर पाए जाने वाले जीवों के बीच में रेस्पिरेशन कैसे होता है, हम लोगों में रेस्पिरेशन कैसे होता है, हम लोग जो है वो ऑक्सीजन को लेते हैं। These animals use the oxygen in the atmosphere for respiration. हम लोग जो है वो क्या करते हैं, ओ टू को यूज़ करते हैं, ठीक है, ओ टू को यूज़ करते हैं O2 को यूज़ करते हैं फॉर रेस्पिरेशन, राइट। O2 को यूज़ करेंगे। सो नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या है, ठीक है। Respiratory system, human respiratory system, हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो किस चीज़ से बना है, ठीक है, क्या क्या स्ट्रक्चर्स होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो टेंथ क्लास है उसमें जो है वो टू मार्क्स में जो है या फिर फोर मार्क्स में जो है ये डायग्राम सारे का सारा जो है वो इंक्लूडेड होता है, ठीक है। कौन सा ये स्ट्रक्चर जो है वो सारा टू मार्क्स में आता है। तो इस स्ट्रक्चर में आप देखिए कि सबसे पहले क्या है कि नेज़ल नॉस्ट्रिल्स लिखा है ना, यहाँ पे नॉस्ट्रिल्स लिखा है, तो नॉस्ट्रिल्स जो है, नॉस्ट्रिल्स का यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। नॉस्ट्रिल्स जो है वो सीधा लीड करती है नेज़ल, नेज़ल चैम्बर में। नेज़ल चैम्बर सीधा लीड करता है किसमें? यस, ट्रैकिया में। ट्रैकिया जो है वो डिवाइडेड होता है किसमें? ब्रोंकाई में। ब्रोंकाई, ब्रोंकाई में जो है ब्रोंक, ब्रोंकाई में हो गया। और जो कह रहा है कि जो ट्रैकिया होता है ना, यहाँ इस ट्रैकिया में जो है वो रिंग्स प्रेजेंट होती हैं कार्टिलेज की, रिंग्स प्रेजेंट होती हैं इसमें कार्टिलेज की, राइट। अब जो ट्रैकिया, जो ब्रोंकाई है, ब्रोंकाई जो है वो दो भागों में डिवाइडेड किया है, ब्रोंकियोल्स में डिवाइड कर दिया है, राइट। ब्रोंकियोल्स जो है आगे फिर से जो है वो बहुत सारे स्ट्रक्चर्स में डिवाइडेड है, जिनको क्या कहते हैं, एल्वियोलर सैक, राइट। और ये सारा जो है, जो स्ट्रक्चर अभी मैंने बताया आपको, ये सारे का सारा स्ट्रक्चर जो है ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स, एल्वियोलर सैक, ये सारा लंग्स के अंदर होता है। ये सारी चीज़ें लंग्स में प्रेजेंट होती हैं। तो लंग्स जो है, लंग्स को प्रोटेक्शन कौन देता है? ऑब्वियसली हमारी रिब्स देती हैं। रिब्स क्या होती हैं? हमारी जो पसलियाँ होती हैं वो जो है, रिब्स जो है वो प्रोटेक्ट करके रखती हैं हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को, यानी कि लंग्स को। सो, तो एक पैसेज देखते हैं हम। नॉस्ट्रिल्स जो हैं वो सीधा लीड करती हैं नेजल कैविटी में, नेजल कैविटी आगे फेरिंग्स में, फेरिंग्स आगे लेरिंग्स में, लेरिंग्स आगे ट्रेकिया में, ट्रेकिया आगे ब्रोंकाई में, ब्रोंकाई आगे ब्रोंकियोल्स में, ब्रोंकियोल्स आगे एल्वियोलर सैक में। So first is the nostrils, ठीक है। सो फर्स्ट देखेंगे नॉस्ट्रिल्स को। तो नॉस्ट्रिल्स में हम देख रहे हैं नॉस्ट्रिल्स में क्या है, नॉस्ट्रिल्स क्या होती हैं? These are the openings through which the air is taken into the nasal cavity, जिसके द्वारा हम जो है इसको नेजल कैविटी में, नेजल कैविटी, नेजल कैविटी में अभी रुकिए, हाँ अभी देखिए नॉस्ट्रिल्स जो हैं these are the opening through which the air is taken into the nasal cavity. उसके बाद है नेजल चैम्बर। नेजल नॉस्ट्रिल्स के बाद क्या आता है? नेजल चैम्बर आता है। तो नेजल चैम्बर में जो है, नेजल चैम्बर जो है वो ऑरल कैविटी से सेपरेटेड होता है बाय बोनी पैलेट, यानी कि अगर आप अपनी टंग को ऊपर लगाएंगे अपने माउथ में ऊपर की तरफ को करेंगे तो आपको बोनी पैलेट जो है वो फील होगा, ठीक है। तो nasal cavity is divisible into three regions. कह रहे हैं कि जो नाक का रीजन होता है ना, ये ऊपर से तीन भागों में डिवाइडेड होता है। पहला रीजन जो होता है वो वेस्टिबुलर रीजन होता है, ठीक है। वेस्टिबुलर रीजन जो है उसमें हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद रेस्पिरेटरी रीजन होता है। रेस्पिरेटरी रीजन जो है वो मिडल पार्ट होता है। मिडल पार्ट जो है उसमें कौन सा एपिथेलियम होता है? यह सिलिएटेड एपिथेलियम होता है, सिलिएटेड एपिथेलियम होता है। सो देखिए अब मैं बताती हूँ आपको, यहाँ से बोल रही हूँ मैं, सॉरी सॉरी, ये ciliated epithelium, oh very sorry. Then उसके बाद है नेक्स्ट फेरिंग्स। फेरिंग्स क्या है? कॉमन पैसेज होता है फूड और एयर का, that leads into the trachea, जो कि ट्रैकिया में लीड करता है, ठीक है जी। आगे है फेरिंग्स। फेरिंग्स आपका हो गया, ठीक है। एयर, फूड और एयर, जब हम खाना खाते हैं तो जो खाना हम खा रहे हैं, ठीक है, वो खाना जो है वो कभी भी एयर पाइप में नहीं जाए, इसलिए वहाँ पे जो है वो एपिग्लॉटिस एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। क्या स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है? यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ, मैं ब्रश यूज कर रही हूँ, ये यहाँ पे, ठीक है, एपिग्लॉटिस। It is a, कह रहा है कि it prevents the entry of the food into the wind pipe, ठीक है। जब भी मैं नोट्स को पढ़ाऊँ तो प्लीज़ आप अपने नोट्स को खोलिए और उनको अच्छी तरह से जो है एक अपने पास पेंसिल रखिए ताकि आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं उनको फटाफट मार्क करें। इंपॉर्टेंट जब आपका काम हो जाए तो आप वीडियो को जो है वो डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। आप जो है अपने फेयर कॉपीज जो है वो साथ के साथ करेक्ट भी करें, जहाँ पे मिस्टेक्स लग रही हैं आपको उसमें आप जो है वो उसको ठीक कर सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए थी। अब जो है नेक्स्ट देखिए कि फेरिंग्स के बाद जो है वो ट्रैकिया एंड ब्रोंकाई है, ट्रैकिया एंड ब्रोंकाई है। ट्रैकिया जो है इसका दूसरा नाम क्या है? विंड पाइप है, मतलब कि हवा की नाली जो है, हवा जो भी आप नाक से हवा लेते हैं वो सीधी कहाँ जाती है? ट्रैकिया में जाती है, राइट। ट्रैकिया जो है वो 11 सेंटीमीटर इन लेंथ है, 11 सेंटीमीटर इसकी टोटल लेंथ है, 2.5 सेंटीमीटर इसका डायमीटर है। ट्रैकिया जो है उसमें 12 टू 15 इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग्स प्रेजेंट होती हैं। कार्टिलेजिनस रिंग्स का मतलब कि कार्टिलेजिनस रिंग्स प्रेजेंट होंगी। ये एक क्वेश्चन आता है कि कार्टिलेजिनस रिंग्स जो हैं वो कहाँ तक प्रेजेंट होती हैं, कहाँ तक का मतलब कि ब्रोंकाई तक होती हैं या ब्रोंकियोल्स तक होती हैं। तो पूरा लेक्चर पढ़ने के बाद आप ये बताना मुझे कि कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं, राइट। जरा ध्यान से सुनना। कह रहा है कि these rings prevent the collapse of trachea. कह रहे हैं कि कार्टिलेजिनस रिंग्स जो प्रेजेंट होती हैं वो क्या करती हैं कि ट्रैकिया को जो है वो कोलैप्स होने से रोकती हैं। The mucus and cilia both prevent the entry of dust particles and microbes. कह रहा है कि जो हमारे हवा की नाली में जो म्यूकस होता है, एक थूक की तरह जो है वो पदार्थ होता है, म्यूकस होता है और सीलिया होते हैं, सीलिया थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि डस्ट पार्टिकल्स को और माइक्रोब्स की एंट्री को जो है वो रोकते हैं। जितना भी डस्ट होता है, छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वो हमारी बॉडी के अंदर ना जाएँ तो वहाँ पे जो है वो क्या होता है, म्यूकस और सीलिया प्रेजेंट होता है, right. Then it divides into the bronchi which enters into the lungs. कह रहा है कि फिर उसके बाद ब्रोंकाई जो है वो कहाँ पे एंटर हो जाता है, लंग्स में एंटर हो जाता है। Divisible into the two, two और three into the three bronchi which enter into the three lobes of right lung and two in left lung. Then bronchioles and alveoli. With the, with the lungs, each bronchi, each bronchus divides into the several bronchioles. कह रहा है कि हर एक ब्रोंकस जो है वो डिवाइड हो जाता है किसमें, सेवरल ब्रोंकियोल्स में, which are divide of the cartilaginous rings, जहाँ पे कार्टिलेजिनस रिंग्स जो हैं वो प्रेजेंट नहीं होती है। अभी मैंने आंसर दिया आपके क्वेश्चन का कि कार्टिलेजिनस रिंग्स जो हैं वो कहाँ तक होती हैं, ठीक है। Each bronchus divides into the several bronchioles which are divide of cartilaginous rings. Then they divides and redivide into the lobular bronchioles to constitute the bronchiole tree. फिर क्या बनता है, एक ब्रोंकियोल ट्री बनता है। तो ब्रोंकियोल जो है वो टर्मिनेट हो जाता है into swollen atrium. Each atrium bears six air sac. हर एक एट्रियम में सिक्स एयर सैक होते हैं जिनको हम एल्वियोलाई बोलते हैं। Alveoli are the site of the respiratory exchange. 750 million of alveoli present in the lungs. कह रहे हैं कि 750 मिलियंस जो है एल्वियोलाई जो है वो प्रेजेंट होते हैं लंग्स में। ये क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि जो, अ, एल्वियोलाई हैं वो कितने होते हैं, तो आपने याद रखना है 750 मिलियंस एल्वियोलाई प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज जो हैं वो इन एल्वियोलाई के आसपास होती हैं गैसेस का एक्सचेंज करने के लिए। याद रखना क्या प्रेजेंट होता है, नेटवर्क ऑफ ब्लड कैपिलरीज। उसके बाद देखेंगे हम स्ट्रक्चर जो है वो लंग्स का, ठीक है। स्पंजी इलास्टिक ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। थोरेसिक कैविटी में इनक्लोज्ड होते हैं और टू लंग्स होते हैं, एक लेफ्ट लंग होता है, एक राइट लंग होता है, ठीक है। अब जो राइट लंग है उसमें थ्री लोब्स होती हैं और जो लेफ्ट लंग है उसमें टू लोब स्ट्रक्चर होती हैं। Enclosed by a two layered membrane. Outer कह रहा है कि जो लंग्स होते हैं उनकी जो दो मेम्ब्रेन्स होती हैं, एक आउटर प्लूरा और एक इनर प्लूरा, एक आउटर प्लूरा और दूसरी कौन सी है, inner pleura. So next slide में देखिए आप, ठीक है।
Outer pleura and inner pleura. So come from this next slide में आ, आपने यहाँ से देखना है। Pulmonary respiration, respiration through the lungs, ठीक है। Pulmonary respiration, respiration through the lungs, function of lungs, कह रहे हैं कि लंग्स के फंक्शन क्या हैं, then उसके बाद हम ब्रीदिंग मैकेनिज्म को स्टडी करेंगे, ठीक है। पहले देखते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन को। Pulmonary respiration, respiration through the lungs, pulmonary respiration किसको बोलते हैं? रेस्पिरेशन थ्रू द लंग्स, ठीक है, रेस्पिरेशन थ्रू द लंग्स। उसके बाद जो है नेक्स्ट है आपका functions of lungs, play an important role in a breathing and absorption of oxygen. कह रहा है कि इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है ऑक्सीजन की एब्जॉर्प्शन में। कह रहा है उसके बाद जो है वो ब्रीदिंग मैकेनिज्म आता है। फर्स्ट आता है इनहेलेशन, दूसरा आता है एक्सहेलेशन। तो इनहेलेशन में जो है वो क्या है, सॉरी इनहेलेशन में क्या है, taken in a good air, मतलब इनहेलेशन में हम क्या करते हैं, जो साफ हवा होती है उसको अपने अपने नॉस्ट्रिल्स में ले जाते हैं, अपने नाक में ले जाते हैं, ठीक है, इनहेल कर लेते हैं। और दूसरा प्रोसेस जो है वो एक्सहेलेशन है, जिसमें हम क्या करते हैं, जो फॉल एयर होता है उसको रिलीज कर देते हैं, ठीक है, जो मतलब जो सी ओ टू है उसको क्या कर देंगे हम, रिलीज कर देंगे। सो नेक्स्ट स्लाइड में देखिए, इनहेलेशन प्रोसेस में क्या होगा, डायाफ्रेगम मसल्स जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। डायाफ्रेगम क्या होता है, हमारी जो रिब्स होती हैं, रिब्स के नीचे जो है वो एक स्ट्रक्चर बनता है डायाफ्रेगम, ठीक है। वो डायाफ्रेगम के मसल्स जो होंगे वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे, कॉन्ट्रैक्ट मतलब सुकड़ना, ठीक है, वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे। Diaphragm is a pulled down, diaphragm जो है वो नीचे को होगा। Lungs respond, sorry expand, lungs जो है वो एक्सपैंड होंगे। जितने लंग्स एक्सपैंड होंगे अंदर जो है वो एयर प्रेशर जो है वो डिक्रीज होगा, लंग्स के अंदर एयर प्रेशर जो है वो डिक्रीज हो जाएगा और वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज होगा। तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम, इनहेलेशन। क्या बोलेंगे, इनहेलेशन, ठीक है। उसके बाद देखिए एक्सहेलेशन में diaphragm muscle relax, diaphragm muscles जो हैं वो रिलैक्स होते हैं, डायाफ्रेगम मसल्स जो हैं वो रिलैक्स होते हैं। Diaphragm is pulled up, lungs contract, ठीक है, लंग्स जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, देखिए, ठीक है। अब इसमें जो है वो आप नेक्स्ट देखिए, एक्सहेलेशन की बात करनी थी हमने, ठीक है। एक्सहेलेशन में इसका बिल्कुल ऑपोजिट होगा, जो चीज़ें ऊपर आपने पढ़ी इसका बिल्कुल ऑपोजिट जो है वो आप नीचे पढ़ेंगे, ठीक है। ऑपोजिट क्या है, diaphragm muscles relax, diaphragm is pulled up, lungs contract, volume decreases, inside air pressure decreases.
Then उसके बाद है ट्रांसपोर्टेशन। नेक्स्ट टॉपिक हम क्या पढ़ेंगे? ट्रांसपोर्टेशन। यहाँ तक ऊपर जो था जितना भी हमने पढ़ा, इससे पीछे जो पढ़ा वो सारा रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में था, राइट। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपका ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, जो कि हम नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे। अभी तक जो है वो इतना आप बच्चों ने जो है वो लर्न करना है अच्छे से, ठीक है। और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो बी रेडी फॉर that. अब ट्रांसपोर्टेशन जो है वो नेक्स्ट आपका टॉपिक है, नेक्स्ट स्लाइड है, जिसको आपने अच्छी तरह से समझना है। What is transportation? Transportation का मतलब क्या होता है? एक जगह से दूसरी जगह जाना। अब बॉडी में जो है वो क्या, किस चीज़ की एंट्री हो चुकी है, आप सब जानते हैं। अभी अभी हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम किया तो हमारी बॉडी में जो है वो ऑक्सीजन जा चुकी है, तो उस ऑक्सीजन को अब कहाँ पे पहुँचना है? हमारे बॉडी में पहुँच चुकी है वो, ठीक है। अब उसको कहाँ पहुँचना है? बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स तक पहुँचना है। तो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स तक पहुँचने के लिए आ, किस किया किसका माध्यम होगा, कौन चीज हेल्प करेगी? ऑब्वियसली क्या करेगा हेल्प? ब्लड। और ब्लड जो है वो किसमें प्रेजेंट होता है? हार्ट में, ठीक है। Arteries, veins, capillaries, blood, lymph, ये सारी चीजें मिलके जो है वो ब्लड को जो है वो सारी बॉडी में घुमाएँगी और ब्लड के साथ साथ ऑक्सीजन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को मिलता जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आप, ठीक है, transportation, transportation, transport of O two, water, food and hormones. कह रहा है कि ऑक्सीजन को, पानी को, फूड को, हार्मोन्स को हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक जो पहुँचाने का काम है, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? इंटरनल ट्रांसपोर्ट। क्या कहते हैं? Internal transport. और ये जो इंटरनल ट्रांसपोर्ट है ये एक सिस्टम के द्वारा होती है, तो वो सिस्टम हमारी बॉडी में होता है, उस सिस्टम का नाम क्या है? सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या नाम है? Circulatory system. Circulatory system consist of the, circulatory system जो है वो किससे कंसिस्ट होता है? यस, हार्ट से, आर्टरी से, वेन से, कैपिलरी से, ब्लड से और लिम्फ से, ठीक है। ये सारी सर्कुलेटरी सिस्टम के कंपोनेंट्स हैं। Significance of circulatory system, next है कि महत्वता क्या है, क्या इंपॉर्टेंस क्या है सर्कुलेटरी सिस्टम की, क्या फंक्शन है सर्कुलेटरी सिस्टम का, तो फंक्शन देखना है हमने, ठीक है। सिग्निफिकेंस ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम, चलो देखते हैं क्या है इसमें। First of all, first point is transport of gases. सबसे पहला क्या है? गैसेस का ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, गैसेस का ट्रांसपोर्ट होता है। Then उसके बाद क्या है? Transport of nutrients, transport of hormones, मतलब जितने भी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स हैं, गैसेस हैं, हार्मोन्स हैं, वेस्टेज हैं, ठीक है, सब चीज़ों का जो है वो ट्रांसपोर्ट हो रहा है। वो किसकी हेल्प से हो रहा है? यस, सर्कुलेटरी सिस्टम की हेल्प से, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं।
कह रहा है कि टाइप्स कितनी है सर्कुलेटरी सिस्टम की? दो टाइप्स हैं हमारे पास सर्कुलेटरी सिस्टम की। First is the open circulatory system, दूसरा क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। अब आप बोलेंगे कि मैम ने बोला कि सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट का काम करता है, तो ओपन और क्लोज्ड का क्या मतलब हुआ? तो आइए समझते हैं कि ओपन और क्लोज्ड का क्या मतलब है हमारा। अब इतना जान लो कि जो हमारी बॉडी में सिस्टम होता है वो कौन सा होता है? क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, राइट। मैमल्स का, एनिलिड्स का, कॉर्डेट्स का कौन सा रहेगा? क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम रहेगा। अब आप जानो कि क्लोज्ड क्या चीज़ है हमारी बॉडी में। आप सबको पता है हमारी जो आर्टरीज होती हैं, वेन्स होती हैं, ये सारी की सारी क्या होती हैं? क्लोज्ड होती हैं, ठीक है। इन्हीं क्लोज्ड ब्लड वेसल्स के अंदर जो है वो ब्लड फ्लो करता है, राइट। अब सबसे पहले क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम को समझते हैं, राइट। ब्लड ऑलवेज रिमेन, ये लिखा है ना कि ब्लड जो है वो ऑलवेज कहाँ पे रहता है? Remain inside blood vessels, blood vessels के अंदर रहता है। And never comes in direct contact with the blood flows in a vessels. कह रहा है कि जितना भी ब्लड होगा वो ब्लड वेसल्स के अंदर रहेगा, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे? Closed circulatory system. सो और ये इसकी एग्जांपल्स क्या हैं? मैमल्स, एनिलिड्स एंड कॉर्डेट्स, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम open circulatory system, sorry open, open circulatory system. Open circulatory system में हम क्या पढ़ेंगे? Blood is pumped by heart into an aorta. कह रहा है कि ब्लड जो है वो हार्ट जो है ब्लड को पंप करता है एरोटा में। एरोटा जो है वो क्या करता है? Which branches off into a number of arteries that open into a series of spaces called haemocoel. कह रहा है कि हार्ट जो है वो ब्लड को एरोटा में भेजता है, एरोटा जो है वो आगे बहुत सारी आर्टरीज में ब्रांचेस, आर्टरीज की ब्रांचेस बनाती हैं। आर्टरीज में जब ब्लड चला गया तो उसके बाद वो ओपन स्पेस में चला जाएगा, जिसकी वजह से हम इसको क्या कहते हैं? ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स, यहाँ पे एक्सचेंज हो रहा है किसका? Exchange of material between cells and blood, ठीक है। बहुत सारे आर्थ्रोपोड्स का ये है, सॉरी बहुत सारे आर्थ्रोपोड्स जो हैं वो इस प्रोसेस को कर रहे हैं। किस प्रोसेस को? ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम किसका है? बहुत सारे आर्थ्रोपोड्स का, ठीक है। अच्छी तरह से I hope समझ आया होगा open circulatory system and closed circulatory system. Please इसको अच्छे से आप लर्न करें, ठीक है। What is the difference between open and closed? Closed में ब्लड जो है वो इंटरनल, इनसाइड जो है ब्लड वेसल्स के होगा और ओपन में जो है वो ब्लड वेसल्स के बाहर फ्लो करेगा ब्लड, ठीक है। एग्जाम्पल्स आपको बताई, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम की आर्थ्रोपोड्स हैं और क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम की क्या है, मैमल्स हैं, ठीक है। हम सब बात तो कर रहे हैं कि ब्लड को जो है वो हम ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, तो आइए जानें कि ब्लड में जो है वो क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। एडल्ट पर्सन, एडल्ट पर्सन जो है, आइए यहाँ से पढ़ते हैं अब ब्लड के बारे में। कह रहे कि जो एडल्ट पर्सन है उसमें जो ब्लड फ्लो करता है वो कितना होता है, five to five point five litre होता है। और ब्लड होता कैसा है, रेड कलर्ड होता है, लिक्विड, रेड कलर्ड का लिक्विड होता है ना, रेड कलर्ड लिक्विड होता है, which circulates in our body, जो हमारी बॉडी में जो है वो सर्कुलेट करता है, ठीक है, हमारी बॉडी में सर्कुलेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास ब्लड है, ठीक है। अभी अभी मैंने आपको बताया कि एडल्ट पर्सन जो है इसके पास जो ब्लड है वो five to five point five litre है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता रही हूँ कि ब्लड जो है वो कैसा होता है, it is a red coloured liquid. हमारा जो ब्लड है वो कैसा होता है, रेड कलर्ड लिक्विड होता है, लिक्विड होता है ये, ठीक है। Which circulates in our body, जो हमारी बॉडी में सर्कुलेट करता है, ये रेड होता है because it contains a red pigment called haemoglobin in RBCs, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि ब्लड जो है वो रेड कलर का होता है, पर क्या कारण है कि वो रेड होता है? तो आपका आंसर होना चाहिए कि मैम इस ये रेड कलर का इसलिए होता है क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसके जो रेड ब्लड कार्पसल्स हैं उसमें क्या प्रेजेंट होगा, हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होगा। आइए कुछ और भी कंपोनेंट्स हैं ब्लड के, वो क्या क्या हैं। फर्स्ट इज द प्लाज्मा, ठीक है, प्लाज्मा प्रेजेंट होता है। प्लाज्मा क्या है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, आजकल प्लाज्मा थेरेपी चलती है तो आप सबको नॉलेज होना चाहिए कि व्हाट इज़ प्लाज्मा, ठीक है। ये कैसा, ये जो विस्कस फ्लूइड होता है और अल्केलाइन होता है, एक्वस सोल्यूशन होता है, और ये 55% जो है वो ब्लड का कैरी करता है, मतलब पूरे ब्लड में 55% जो है वो प्लाज्मा प्रेजेंट होता है, ठीक है। ब्लड में जो प्लाज्मा है वो मेनली क्या-क्या चीज़ें कंटेन करते हैं, जैसे आरबीसीज हैं नंबर वन, दूसरा डब्ल्यूबीसीज, तीसरा जो है वो प्लेटलेट्स हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है आरबीसीज। आरबीसीज की फुल फॉर्म क्या होती है, red blood corpuscles, right, red blood corpuscles. Red blood corpuscles का दूसरा नाम क्या है, एरिथ्रोसाइट्स। क्या नाम है, एरिथ्रोसाइट्स। अब एरिथ्रोसाइट्स जो है वो कैसे होते हैं, डिस्क शेप्ड होते हैं, ठीक है, डिस्क शेप्ड होता है इनका स्ट्रक्चर। देखिए डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर है, contain red pigment called haemoglobin.
Haemoglobin containing cells carry oxygen in the blood, it occurs, it is present in bone marrow. इनका मतलब क्या है कि आरबीसीज जो है वो डिस्क शेप्ड हैं, इनके अंदर जो है हीमोग्लोबिन है और हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को कैरी करती है। अब आया ना पॉइंट यहाँ पे कि ऑक्सीजन जो हमने इनहेल की नॉस्ट्रल से, वो ब्लड में जाके किस चीज़ में जाके मिक्सअप हो गई? हाँ जी, हीमोग्लोबिन में। कहाँ पे? हीमोग्लोबिन में। तो हीमोग्लोबिन जो है वो किसको कैरी कर रहा है? ऑक्सीजन को कैरी कर रहा है। तो आप सबको याद होना चाहिए कि ऑक्सीजन को कैरी करता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन कितने मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन के कैरी कर लेता है? यस, फोर मॉलिक्यूल्स को कैरी कर लेता है। और आप सबको पता होना चाहिए कि आरबीसीज जो है वो कहाँ बनते हैं? बोन मैरो में बनते हैं। ठीक है, आगे एक छोटा सा एक, एक, एक फीकी सी लाइन हो गई है यहाँ पे, लाइट सी लाइन में लिखा है function of a haemoglobin. Yes yes, तो यहाँ एरो डाल के फोर ओ टू बनाए हैं, इसका मतलब है कि एक हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को कैरी कर लेता है। ऑक्सीजन यहाँ पे लिखा है ना, ऑक्सीजन जो है, सॉरी, ऑक्सीजन जो है वो किसके साथ मिक्सअप होता है? हीमोग्लोबिन के साथ मिक्सअप होता है। और क्या बनाता है? ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बनाएगा? Oxy haemoglobin. उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि ऑक्सीजन जो है वो किसके साथ मिक्सअप हो गया? यस, ऑक्सीजन जो है वो किसके साथ मिक्सअप हो गया? हीमोग्लोबिन के साथ। और इसने क्या बनाया? Oxy haemoglobin. When blood reaches the cells then need oxygen. कह रहा है कि जब वह, जब जो है ब्लड जो है वो सेल्स तक पहुंचता है तो उसको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो है वो ब्रेकअप हो जाता है और ऑक्सीजन को दे देता है बॉडी के अलग-अलग सेल्स के पास और हीमोग्लोबिन सेपरेट हो जाता है। Oxygen is used by the cells. Cells जो है वो ऑक्सीजन को यूज कर लेते हैं क्या करने के लिए? यस, रेस्पिरेशन के लिए। एंड हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन जो है फिर से फ्री हो जाता है अनदर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को लेने के लिए। ठीक है, अब नेक्स्ट प्रोसेस है डब्ल्यू बी सीज। डब्ल्यू बी सीज जो है वो क्या है? वाइट ब्लड कार्पसल्स हैं। वाइट ब्लड कार्पसल्स का क्या नाम है? दूसरा ल्यूकोसाइट्स हैं। ठीक है, ये कैसे सेल्स होते हैं? पहले थे ना, पहले हमने जो था वो एरिथ्रोसाइट्स के सेल्स की शेप के बारे में पढ़ा कि वो डिस्क शेप्ड होते हैं। अब हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? डब्ल्यू बी सीज के बारे में। डब्ल्यू बी सीज में कैसे, कैसे सेल्स हैं? Slightly larger than R B Cs. R B Cs के कंपैरिजन में ये स्लाइटली जो है वो लार्जर होते हैं। दीज, uh, ये कैसे होते हैं? फ्यूअर इन नंबर, इनका नंबर जो है वो काफ़ी कम होता है as compare to the number of the R B Cs. ठीक है, involved in a body defence mechanism, very very important. W B Cs का हमारी इम्यूनिटी में बहुत बड़ा जो है वो, ये हमारी ना इम्यूनिटी को बना के रखते हैं। ठीक है, तो it, it means कि हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं, डिफेंस में हेल्प करते हैं, डिफेंस मैकेनिज्म को स्ट्रॉन्ग करते हैं। ठीक है, pus is nothing but dead W B Cs. Pus जो है वो कुछ भी नहीं है, पर वो, पर वो क्या होते हैं, उसमें डेड डब्ल्यू बी सीज पाए जाते हैं। ठीक है, पस जो पस होती है। ठीक है, उसके बाद क्या है, कलरलेस होता है, डब्ल्यू बी सीज कलरलेस होते हैं, इनका कोई कलर नहीं होता है सेल्स का। ठीक है, then उसके बाद क्या है, इसमें देखिए आप, ए नेक्स्ट है आपका प्लेटलेट्स हैं, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। Smaller than RBCs, RBCs RBCs से जो है ये स्मॉलर होते हैं। फंक्शंस इनके क्या होते हैं? Helps in blood clotting, blood clotting में हेल्प करते हैं, रिपेयर करते हैं हमारी डैमेज्ड एंडोथीलियम को, हेल्प करते हैं हमारे क्लॉट रिट्रैक्शन को। क्लॉट इज क्लॉट क्या है? जब हमें चोट लगती है तो ब्राउन कलर का कवर बनता है ना उस चोट के ऊपर, तो उसको क्या कहते हैं हम, उसको क्या कहेंगे कि वो जो है वो क्लॉट बन गया। क्लॉट जो है उसमें बनने में हेल्प करता है ये प्लेटलेट्स, ठीक है। कौन से, दूसरा इसका नाम क्या है? थ्रोम्बोसाइट्स। ये आरबीसी से छोटे होते हैं, ठीक है। हेल्प करते हैं किसमें? ब्लड क्लॉटिंग में, अभी अभी बताया। और ये रिपेयर करते हैं जितने भी एंडोथीलियम डैमेज है उसको रिपेयर कर देंगे। Helps in a clot retraction, ठीक है। ये आप सबने याद रखना है बहुत अच्छे से, ठीक है। सॉरी, अब इसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारा हार्ट का टॉपिक है, ठीक है। हार्ट के बारे में हम कल पढ़ेंगे।